Hello friends, welcome to Jharkhand Pariksha. Jharkhand arts and culture का अभी एक्सप्लेनेशन एक्सप्लेनेशन कहें या फिर जो टेन थाउजेंड एमसीक्यू है उस सीरीज का एक पार्ट। तो आज जो है चार मई है और आज के डेट के अकॉर्डिंग, आज के शेड्यूल के अकॉर्डिंग अभी तक तीन वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो जाने चाहिए थे, लेकिन सिर्फ दो अपलोड हुए हैं। ओके, कल मैंने कहा था कल अपलोड मैं नहीं कर पाया, तो आज जो है तीन तारीख का और चार तारीख का अपलोड कर दिया जाएगा, मतलब उरांव जनजाति यहाँ तक कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और इसी तरह से अभी तो सिर्फ आर्ट्स एंड कल्चर है, धीरे-धीरे बहुत सारे टॉपिक स्टार्ट किए जाएंगे, तो आप देखेंगे कि बर्डन बढ़ जाएगा और ज़रूरी भी है, क्योंकि टाइम अगर तीन से चार महीने का टाइम लेके आप चलते हैं तो बहुत सारे लेक्चर आपको एक साथ करने पड़ेंगे, ठीक है। और यही कारण है कि बहुत सारे लेक्चर को मैं रिकॉर्डेड वर्जन में ही पढ़ा रहा हूँ, लाइव में नहीं पढ़ा रहा हूँ, ताकि आपका भी समय बचे और मेरा भी समय बचे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर वन है, झारखंड में दूसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? तो दूसरी सर्वाधिक, तो अगर इंडिया लेवल में बात की जाए, देखिए जब भी इस तरह का डेटा होता है तो 2011 सेंसस जो है अभी ये डेटा मौजूद है, 2021 का तो प्रोसेस में है, तो अभी जो डेटा ऑफिशियल डेटा मौजूद है वो 2011 सेंसस का एक सेंसस का डेटा है। तो इसके अकॉर्डिंग क्या है, भारत में नंबर एक पे जो है ये है भील, नंबर एक पे भील है, नंबर दो पे गोंड है। ये हमेशा आप याद रखेंगे। अभी अगर आप इंटरनेट में सर्च करते हैं तो आपको नंबर एक पे गोंड दिखाई देगा, लेकिन 2011 के अकॉर्डिंग नंबर एक पे भील है। 2021 का डेटा आएगा तो ये दोनों ऊपर नीचे हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद संथाल, संथाल के बाद उरांव और उरांव के बाद है मुंडा जनजाति। तो ये जो टॉप का दो है इसको आप छोड़ दीजिए, ये जो नीचे का थ्री है, झारखंड में अगर बात की जाए, ठीक है, ये तो भारत में हो गया ना, अगर झारखंड में बात की जाए तो नंबर एक पे संथाल हो जाएगा, नंबर एक पे संथाल, नंबर दो पे उरांव, नंबर तीन पे मुंडा। ओके, तो इस चीज का हमेशा ध्यान रखना है, ठीक है। ये तो जनसंख्या के अकॉर्डिंग हो गया ना। यहीं अगर कभी क्वेश्चन आ जाए कि सबसे पहले किस जनजाति का आगमन हुआ है, तो आपको ये बहुत बार बताया गया है कि सबसे पहले जो है असुर आए हैं। सबसे पहले किसका आगमन हुआ है? सबसे पहले असुर का आगमन हुआ है। असुर के बाद कोरवा, बिरजिया, बिरहोड़, फिर खड़िया, फिर मुंडा आए हैं, फिर हो जनजातियां हैं। उसके बाद आगमन हुआ है उरांव जनजाति का, ठीक है। ये उरांव जनजाति का एक्सप्लेनेशन है।
ये टेस्ट ऑलरेडी एप्लीकेशन में अवेलेबल है, अगर आप चाहें तो टेस्ट को दे सकते हैं, ये बाइलिंगुअल में है। नहीं भी देते हैं कोई दिक्कत नहीं है, आप ये जो सीरीज है एक्सप्लेनेशन का आप इसको अच्छे से कंटिन्यू करके देखते रहिए, ठीक है। तो उरांव जनजाति जो है, जब इसका आगमन हो रहा था उरांव जनजाति का, तो ये जो क्षेत्र है कैमूर और रोहतास वाला क्षेत्र, यहाँ तक जो है ये पहाड़िया और उरांव ये साथ में आए थे, ठीक है। पहाड़िया और उरांव जो है यहाँ तक साथ में आए थे। इनके बहुत वर्ष पहले मुंडा जनजाति का झारखंड में आगमन हो चुका था। तो मुंडा जनजाति का जो आगमन हुआ था वो इसी रास्ते से हुआ था, इस रास्ते से हुआ था, ओके। तो ये जो रास्ता तैयार किया गया था बहुत पहले मुंडा जनजाति के द्वारा खोज लिया गया था। इसी रास्ते का इस्तेमाल करते हुए उरांव जनजाति का भी आगमन झारखंड के क्षेत्र में होता है। लेकिन ध्यान देना है कि उरांव जनजाति पहाड़िया जनजाति के साथ में यहां तक आए थे। पहाड़िया जनजाति उरांव के साथ यहां से आगे झारखंड में एंटर नहीं करते हैं। तो क्या करते हैं पहाड़िया जनजाति, ये जो है यहां से रास्ता मोड़ लेते हैं और नदियों के किनारे किनारे जो है, जैसे ये गंगा नदी है तो गंगा नदी के किनारे किनारे जो है ये चलना शुरू करते हैं और ये पहुंच जाते हैं किस क्षेत्र में, संथाल परगना के क्षेत्र में। और यहाँ पर जो राजमहल का क्षेत्र है ये साहेबगंज, गोड्डा, पाकुड़ और थोड़ा सा दुमका, तो ये जो पहाड़ है राजमहल का पहाड़ है, यहाँ पर ये रहना शुरू कर देते हैं। और जब यहाँ पर रहना शुरू कर देते हैं तो चूंकि पहाड़ पर है तो इनको खेती की जरूरत नहीं है, ये पहाड़ों पर जो कंदमूल हैं, जो फल हैं, उनके द्वारा ही अपना जीवन यापन कर रहे हैं, ये खेती नहीं करते थे। और यही कारण है कि अंग्रेजों ने जब यहाँ पर शासन स्टार्ट किया तो पहाड़ियों से चूंकि फायदा नहीं हो रहा है, तो आसपास जो संथाल जनजाति के लोग रह रहे थे उनको यहाँ बसाया गया, इस क्षेत्र को दामिने को में परिवर्तित करके, ओके। तो उरांव का आगमन जो है इस क्षेत्र में इस तरह से हुआ था, ये आप ध्यान रखिएगा। और जब यहाँ पर ये आते हैं तो मुंडाओं के साथ शुरुआत में तो इनकी दोस्ती हो जाती है, लेकिन बाद में दोनों में संघर्ष होता है और मुंडा जनजाति जो है यहाँ से फिर, एक मिनट, ओके, तो मैं बता रहा था कि शुरुआत में तो दोनों में दोस्ती रहती है, लेकिन बाद में मुंडा और उरांव में संघर्ष होता है। फिर मुंडा जनजाति जो है यहाँ से दक्षिण की ओर जाने लगते हैं। और इसी समय की बात है जब मुंडा जनजाति से हो जनजाति अलग होकर पूरे के पूरे कोल्हान क्षेत्र में बस गए थे, ओके। तो ये सब कहानियां हैं, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो उरांव जनजाति का आगमन पहाड़ी जनजाति के साथ हुआ था और इनके बाद चेरो खरवार का आगमन होता है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर दूसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति जो है ये कौन सी है, झारखंड की बात हो रही है, तो झारखंड में नंबर दो पे उरांव है। इसके बाद झारखंड में उरांव जनजाति का आगमन किस क्षेत्र से हुआ है, तो किस क्षेत्र से? देखिए सप्त सैंधव प्रदेश जो है ये इंडिया है, ओके। तो ये जो पंजाब वाला क्षेत्र है जहां पर सतलज, ब्यास, रावी, चनाब, झेलम, ये सब जो नदी है, फिर सिंधु को ऐड कर दीजिए, सरस्वती को ऐड कर दीजिए, तो, तो जो सात नदियां हो जाती हैं उसी क्षेत्र को बोलते हैं सप्त सैंधव प्रदेश, ओके। तो ये अलग हो गया। दक्षिण भारत, उत्तर पूर्वी भारत, पश्चिम भारत। उरांव जनजाति का जो आगमन हुआ है ये दक्षिण भारत से हुआ है। दक्षिण भारत से ये जो है झारखंड के क्षेत्र में आकर बसे हैं और दक्षिण के भारत, दक्षिण भारत से ही आकर बसे हैं। यही कारण है कि इनकी परंपरा कुछ हद तक साउथ इंडियन से मिलती है। इनकी जो भाषा है, इनकी भाषा जो है कुड़ुक भाषा, ये कन्नड़ भाषा से मिलती जुलती है, यही कारण है। तो दक्षिण भारत से जो है इनका आगमन संथाल और इनका आगमन जो है झारखंड के क्षेत्र में हुआ है। ओके, इसके बाद है उरांव जनजाति का निवास झारखंड के किस क्षेत्र में सर्वाधिक है। अब यहाँ पर समझने वाली बात है कि जब ये झारखंड में आए थे तो इस क्षेत्र से आए थे, ओके, ये क्षेत्र था, तो ये वाला जो रह गया पलामू प्रमंडल, तो इस दौरान मतलब यहाँ पर छोट ये जो एरिया है मुंडा जनजाति का जो क्षेत्र था, वहां पर आने के दौरान कुछ लोग तो यहीं बस गए पलामू वाले क्षेत्र में, और जब यहाँ पर आते हैं तो मुंडाओं को हटाकर ये इनके स्थान में रहना शुरू कर देते हैं। तो साउथ छोटा नागपुर और पलामू प्रमंडल ये दो प्रमुख क्षेत्र हैं जब हम लोग बात करेंगे उरांव जनजाति के लिए। ओके, तो दक्षिणी छोटा नागपुर और पलामू ये दोनों आप याद रखेंगे, ठीक है। तो रोहतास के क्रम में, रोहतास से आने के क्रम में यहाँ पर ये बस जाते हैं और यहाँ से इधर साउथ छोटा नागपुर में आते हैं। इसके बाद उरांव जनजाति की भाषा को क्या कहते हैं, तो इनकी जो भाषा होती है इनको बोलते हैं कुड़ुक। क्या बोला जाता है? कुड़ुक, ठीक है। अब यहाँ ध्यान देना है कि झारखंड में सोलह है ना, झारखंड में सोलह द्वितीय राजभाषा है, मतलब सोलह ऐसे लैंग्वेज है जिनको द्वितीय राजभाषा का दर्जा प्राप्त है, तो उसमें कुड़ुक भी शामिल है। और कुड़ुक को जो है यूनेस्को का इंडेंजर्ड लैंग्वेज लिस्ट में भी शामिल किया गया है, ठीक है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। ये जो भाषा है ये थोड़ा बहुत कन्नड़ से मिलता है। कन्नड़ से क्यों मिलता है? साउथ की भाषा है ये, ओके। और उरांव जनजाति साउथ इंडिया से ही झारखंड में आई है, तो इसलिए कुछ कुछ मैच दिख जाएगा, मैचिंग दिख जाएगा आपको। तो ऑप्शन बी यहाँ पर हो जाएगा कुड़ुक, ओके। और इस भाषा को लिखने के लिए जिस लिपि का इस्तेमाल करते हैं, जिस स्क्रिप्ट का इस्तेमाल करते हैं, उसको बोलते हैं तोलोंग। इसको बोलते हैं तोलोंग लिपि, ओके, तोलोंग लिपि। और ये जो है नाइनटीन नाइनटी नाइन में नारायण उरांव के द्वारा स्टैब्लिश किया गया था। इसके पहले हम लोगों ने देखा था कि जो संथाली लैंग्वेज है इसको लिखने के लिए जिस स्क्रिप्ट का इस्तेमाल करते हैं ओलचिकी लिपि बोलते हैं, और इसको रघुनाथ मुर्मू ने स्टैब्लिश किया गया, स्टैब्लिश किया था। और इसका जो डेवलपमेंट हुआ था नाइनटीन ट्वेंटी फाइव से लेकर nineteen forty one, forty two, forty six इस तरह से मैंने बताया था, वहां तक आप याद रखेंगे, ठीक है। ऑप्शन बी। नेक्स्ट है शरद चंद्र राय के अनुसार उरांव जनजाति के कितने गोत्र पाए जाते हैं? शरद चंद्र रॉय जो हैं ये मानव वैज्ञानिक रहे हैं, बहुत सारे ट्राइब्स पर इन्होंने रिसर्च किया है, तो इनके अनुसार उरांव जनजाति के अड़सठ गोत्र हैं। ध्यान रखना है, जब भी शरद चंद्र रॉय का रेफरेंस दिया जाए तो उरांव जनजाति में अड़सठ रेफरेंस हैं, ठीक है। लेकिन एक मिनट मैं यहाँ पर जरा क्रॉस चेक कर लूँ, ठीक है, ओके। तो अड़सठ गोत्र जब बात की जाए शरद चंद्र रॉय की, लेकिन ऐसे मतलब कि आपको कोई रेफरेंस ना दिया जाए तो यहाँ पर चौदह गोत्र हम लोग लिखेंगे, ठीक ना। उरांव जनजाति में चौदह प्रमुख गोत्र हैं, ऑप्शन बी सिक्सटी एट हो जाएगा। नेक्स्ट, उरांव जनजाति में सर्वाधिक प्रचलित विवाह कौन सा है? तो किसी भी ट्राइब में सबसे जो फेमस विवाह होता है, ज्यादातर ट्राइब में देखा गया है कि जो अरेंज्ड मैरिज है, है ना, जो अरेंज्ड मैरिज है ये सबसे ज्यादा प्रचलित होता है किसी भी ट्राइब में, मैक्सिमम ट्राइब में ये देखा गया है। ओके, अब इसी चीज को अगर हम लोग देखें संथाल में, देखिए जो हम लोगों ने पढ़ रखा है तो हमेशा उसका रिवीजन होगा। संथाल हम लोगों ने पढ़ रखा है तो संथाल का रिवीजन होगा। ओके, तो संथाल में अरेंज्ड मैरिज को क्या बोलते हैं? सदाई बापला बोलते हैं। ओके, ये बोला जाता है। किरिंग बापला बोला जाता है, किरिंग बापला बोला जाता है, बापला। ओके, इसी चीज को उरांव जनजाति में आयोजित विवाह बोलते हैं, कहीं कहीं क्रय विवाह भी बोला जाता है। तो ऑप्शन सी हो गया, ये क्या हो गया? ऑप्शन सी, ठीक है। और यहाँ पर ध्यान देना है कि बहुत सारे ट्राइब में आप पढ़ेंगे कि एक गोत्र में शादी नहीं होती है, है ना, ये सब में है, ये सभी ट्राइब में है, उरांव में भी है। तो यहाँ मैं क्यों बता रहा हूँ, तो एक गोत्र में शादी नहीं होती, आपको ये भी ध्यान देना है कि उरांव जनजाति में एक गांव में, एक गांव के लड़का और लड़की के बीच शादी नहीं होती है। ओके, ये पहले की मान्यता है। तो आर्ट्स एंड कल्चर में जो पहले की परंपरा रही है, पहले की जो मान्यता रही है, हम लोग वही पढ़ते हैं। ऑप्शन सी आयोजित विवाह। इसके बाद है उरांव जनजाति में सहिया चयन समारोह का आयोजन कितने समय के अंतराल पर किया जाता है? ओके, एक लड़का है और एक लड़का, दोनों लड़का है, दोनों के बीच गहरी दोस्ती है। ओके, तो दोनों अच्छे दोस्त हैं, तो ये इसके सहिया कहलाएंगे। उसी तरह से, है ना, उसी तरह से दो लड़की है, ओके, दोनों अच्छी सहेली एक दूसरे की, तो ये भी सहिया कहलाएगी। अब क्या है कि इसका एक प्रोसेस होता है, एक सिस्टम होता है, इसको बोलते हैं सहियारो। इसको क्या बोलते हैं? सहियारो। तो सहियारो जो है एक सिस्टम है, एक प्रोसेस है, एक इवेंट है जिसमें सहिया का चुनाव किया जाता है। तो सहिया का जो चुनाव होता है, अगर लड़का है तो लड़का एक दूसरे को क्या बोलेंगे? लड़का एक दूसरे को या तो लार बोलेंगे या फिर संगनी बोलेंगे, ठीक है, या तो लार बोलेंगे, लार या फिर संगनी, संगनी बोलते हैं या फिर संगी बोलते हैं, संगी बोलते हैं, सॉरी संगी बोलते हैं, ठीक ना, संगी बोलते हैं। लार बोलेंगे या फिर संगी बोलेंगे अगर लड़का एक दूसरे को सहिया चुनते हैं तो। वही चीज गर्ल में अगर देखें, लड़कियों में देखें तो सहिया का जो चुनाव होता है तो इसमें क्या बोला जाता है, गोई बोला जाता है या फिर करमडार बोला जाता है, या फिर करमडार बोला जाता है। यहां ध्यान देना है कि लड़की है तो गोई करमडार, अगर लड़का है तो लार संगी। लड़कों की जो पत्नी है तो ये एक दूसरे को लारिन या फिर संगनी बोलेगी। ओके, तो ये सब याद करना। तो ये सब क्या है, ये सब सहिया है जिसका चुनाव सहियारों में होता है और हर तीन वर्ष में एक बार इस सिस्टम, इस इवेंट का ऑर्गेनाइज, इस इवेंट को ऑर्गेनाइज करवाया जाता है। ओके, तो यहां पर ऑप्शन सी तीन वर्ष हो जाएगा। नेक्स्ट, सहिया चयन समारोह के पश्चात बने मित्र को लड़कियों के द्वारा क्या कहा जाता है। देखिए ये जो पीडीएफ है ये आंसर के साथ आपको एप्लीकेशन में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। Homework series application, homework series explanation का एक कोर्स बना हुआ है, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप उसको जो है ज्वाइन कर लीजिएगा। ओके, और उसी में ये जो यूट्यूब का लेक्चर है वो एक साथ वहाँ अरेंज्ड वे में आपको मिल जाएगा, वहां से भी आप जो है इसको एक्सेस कर पाएंगे, साथ में पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक है, सहिया चयन समारोह का प-, इसके पश्चात जो है मित्र बने मित्र को लड़कियों के द्वारा क्या कहा जाता है, तो इसको या तो गोई बोलते हैं या फिर करमडार बोलते हैं, गोई बोलते हैं या फिर करमडार बोलते हैं। वहीं लड़के एक दूसरे को लार या फिर संगी बोलते हैं, जबकि लार और संगी की जो पत्नियां हैं ये एक दूसरे को लारिन या संगनी कहती हैं। यहाँ पर ऑप्शन ए इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सहिया चयन समारोह के पश्चात बने मित्र को लड़कों के द्वारा क्या कहा जाता है, तो लड़कों के द्वारा लार या फिर संगी कहा जाता है। ऑप्शन डी, लार और संगी की जो पत्नियां हैं एक दूसरे को लारिन या फिर संगनी कहती हैं। ठीक है, और लड़कियों के द्वारा लड़की आपस में एक दूसरे को सहिया अगर चुनती हैं तो उनको गोई या फिर करमडार कहा जाता है। इसका आंसर ऑप्शन डी लार हो जाएगा। फिर है सहिया चयन समारोह के पश्चात लड़कों की पत्नियां आपस में क्या कहलाती हैं, तो लड़कों की पत्नियां या तो जैसे लड़के हैं तो लार या संगी कहलाएंगे, उनकी पत्नियां लारिन या फिर संगनी कहलाएंगी। ऑप्शन डी लड़की है तो गोई या फिर करमडार कहलाती हैं। नेक्स्ट, उरांव जनजाति में गांव का प्रधान क्या होता है, क्या कहलाता है, तो उरांव जनजाति में गांव का जो प्रधान होता है ये महतो कहलाता है। ओके, ये महतो कहलाता है। इनकी जो शासन व्यवस्था होती है इसको बोलते हैं पढ़ा, पढ़ा पंचायत, पढ़ा पंचायत शासन व्यवस्था। ओके, और कुछ हद तक आप देखेंगे कि मुंडा जनजाति से ये मैच करता है। तो जो गांव का हेड होता है वो महतो कहलाता है, जिसके पास प्रशासनिक और न्यायिक शक्ति होती है। इसका असिस्टेंट जो होता है इसको बोलते हैं मांझी। तो मांझी अलग अलग ट्राइब में अलग अलग वैल्यू है, ध्यान रखिएगा। यही चीज संथाल में आप देखेंगे तो ग्राम का प्रधान है, लेकिन उरांव में ये महतो का असिस्टेंट है। ओके, तो ये मांझी जो है महतो का असिस्टेंट है, कहने का मतलब कि महतो के आदेश को गांव तक ये पहुंचाएगा। ओके, फिर पढ़ा, इसमें आपको याद रखना कि पढ़ा क्या होता है, तो कई गांव से मिलकर जो पंचायत बनती है उसको पढ़ा बोला जाता है। और इसमें गांव की जो संख्या है वो पांच हो सकती है, सात, ग्यारह, इक्कीस, बाईस, इस तरह से संख्या हो सकती है। तो इतने गांव हो सकते हैं एक पढ़ा में। ओके, और पढ़ा का जो हेड होता है उसको पढ़ा राजा बोलते हैं। ठीक है, तो पढ़ा राजा जो है दो या दो से अधिक गांव के बीच के मैटर को सॉल्व करेगा, ये चीज है। ओके, सबसे टॉप में जो होता है उसको बोलते हैं पढ़ा दीवान। सबसे टॉप में ये जो पढ़ा पंचायत शासन है, इसका जो सबसे ऊपर का सर्वोच्च जो अधिकारी होता है ये पढ़ा दीवान होता है, पढ़ा दीवान होता है। ओके, तो अभी मैंने कहा कि दो या अधिक गांव हैं तो उसका, उससे मिलकर बनी पंचायत को पढ़ा कहा जाता है। पढ़ा का जो हेड होता है वो पढ़ा राजा कहलाता है। सपोज पढ़ा राजा किसी मैटर को सॉल्व नहीं कर पाया तो ये मैटर जाएगा किसके पास, पढ़ा दीवान के पास जाएगा। ओके, तो ये सर, ये जो है सर्वोच्च अधिकारी है। ओके, इस चीज का ध्यान रखेंगे। इसमें उरांव जनजाति का जो शासन व्यवस्था है, इसमें जो है जो धार्मिक प्रधान होते हैं ये पाहन कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं ये? पाहन कहलाते हैं। और पाहन का जो असिस्टेंट होता है ये कहलाता है बैगा, या फिर इसी को कहते हैं वैद्या। इसी को क्या बोलते हैं? वैद्या बोलते हैं। ठीक है, तो ये हो गया। और ये जो पाहन होता है तो पाहन को एक भूमि दी जाती है, तो इसमें जो भूमि दी जाती है इसको बोलते हैं पहनई भूमि। क्या बोलते हैं इसको? पहनई भूमि। ओके, तो पहनई भूमि आपको तभी दिया जाएगा जब आप शादीशुदा रहेंगे। ठीक है, पहले बैगा जो है, पहले बैगा हेड हुआ करता था, लेकिन अब जो है क्या है, पहान हेड है और बैगा उसका असिस्टेंट है। और ये बैगा या फिर वैद्या जो है ग्रामीण देवता की पूजा करते हैं, ये आप याद रखिएगा, असिस्टेंट है लेकिन ग्रामीण देवता की पूजा यही करते हैं। ओके, तो यहाँ पर ग्राम प्रधान को क्या बोला जाता है? ग्राम प्रधान को बोला जाता है महतो। ठीक है, देखिए ये कहने के टेन थाउजेंड प्लस एमसीक्यू है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये डबल हो जाएगा एक्सप्लेनेशन अगर आप ध्यान से देख रहे हैं। और कंडीशन मैंने यही रखा है, क्वेश्चन आपसे नहीं छूटेगा, बशर्ते कि आप क्वेश्चन का सिर्फ आंसर ना देखें, जो मैं बता रहा हूं पूरा एक्सप्लेनेशन आप इसको देखें। ठीक है, उरांव जनजाति में गांव का धार्मिक प्रधान क्या कहलाता है? इसका जो धार्मिक प्रधान होता है इसको बोलते हैं पाहन। पाहन का जो असिस्टेंट होता है वो बैगा या फिर वैद्य कहलाता है, जो कि ग्रामीण देवता की पूजा करता है। ऑप्शन बी पाहन। लेकिन पाहन अगर नहीं रहे तो आप बैगा को टिक कर सकते हैं। महतो जो होता है ये प्रशासनिक प्रधान होता है। पाहन को जो भूमि दी जाती है इसको पहनाई भूमि कहते हैं। ओके, नेक्स्ट, उरांव जनजाति में गांव के पंचायत को क्या बोलते हैं? क्या बोला जाता है उरांव जनजाति में? देखिए बहुत सारे गांव को मिलाकर जो पंचायत व्यवस्था बनती है उसको बोलते हैं ये पढ़ा। लेकिन एक गांव की बात करें तो पंचोरा बोला जाता है। ठीक है, यहाँ पर इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अखड़ा क्या होता है? कल्चरल इवेंट होता है। ओके, गांव की बैठक भी कभी कभी होती है। सरना पूजा स्थल है। ओके, ऑप्शन सी पंचोरा। नेक्स्ट, उरांव जनजाति में किस स्थान पर सांस्कृतिक महोत्सव का कार्यक्रम किया जाता है? तो सांस्कृतिक महोत्सव जो होता है ये अखड़ा में हमेशा होता है, जबकि सरना में पूजा स्थल होता है। ओके, उरांव जनजाति में युवागिरी को क्या बोलते हैं? ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हर ट्राइब का अपना अपना युवागिरी है। जैसे कि हम लोगों ने संथाल ट्राइब पढ़ा तो संथा, संथाल ट्राइब में जो युवागिरी है उसको घोटुल बोलते हैं। मुंडा जब आप पढ़ेंगे तो उसमें गितियोड़ा बोलते हैं। ठीक है, और उरांव में ये घुमकुड़िया धुमकुड़िया बोला जाता है। कहीं कहीं घुमकुड़िया रहेगा, कहीं कहीं धुमकुड़िया रहेगा। ओके, तो धुमकुड़िया हो जाता है ऑप्शन सी। अब धुमकुड़िया जो होता है इसके क्या है, ये युवागिरी होता क्या है? ये वो संस्था है जहां पर इस समाज के बच्चों को नीति, रूल्स, रेगुलेशंस, परंपरा, संस्कार के बारे में जानकारी दी जाती है। ओके, तो अब ये क्या है कि जो धुमकुड़िया है इसमें जो है एक लड़कों के लिए होता है, ठीक है, एक लड़कों के लिए होता है और एक लड़कियों के लिए होता है। तो जो लड़कों के लिए है, ठीक है, जो लड़कों के लिए है इसको बोलते हैं जोंख एरप्पा। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं जोंख एरप्पा। ठीक है, इसी को जोंख एरप्पा को धांगर कोड़िया भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? धांगर कोड़िया, धांगर कोड़िया। वहीं गर्ल्स की जो संस्था है इसको बोलते हैं पेल एड़प्पा। ओके, और यहां ध्यान देना है कि हर संस्था का एक संचालक होता है। तो बॉयज का जो संस्था है जोंक एड़प्पा या फिर धांगर कोड़िया, इसको जो कंट्रोल करने वाला, इसका जो संचालक है इसको बोलते हैं धांगर महतो। इसको बोलते हैं धांगर महतो। ओके, और इसका जो असिस्टेंट होता है इसको बोलते हैं कोतवार, इसको बोलते हैं कोतवार। ठीक है, इसके बाद जो गर्ल्स के लिए है पेल एड़प्पा, इसमें बड़की धांगरीन, बड़की धांगरिन, ये इसकी संचालक है। ओके, और एंट्री जो होता है बच्चों का 10 से 11 वर्ष के उम्र में एंट्री दी जाती है। ओके, इसके बाद क्या होता है कि अगर इसका विवाह हो गया तो स्वतः इसकी सदस्यता समाप्त हो जाती है, तो इस चीज का ध्यान रखना है। ठीक है, हर तीन वर्ष में एडमिशन करवाया जाता है और एडमिशन जो होता है, देखिए यहाँ पर एडमिशन जो होता है, जैसे कि 10 से 11 वर्ष में एडमिशन हुआ, ठीक है, पहला आपको ये याद रखना है, हर तीन वर्ष में एडमिशन का प्रोसेस होता है। तो इसमें जो एडमिशन होता है, इसमें जो एडमिशन होता है तो कैसे कैसे एडमिशन हो रहा है देखिए, एक तो रहेगा पूरी तरह से फ्रेश मेंबर, बिल्कुल नया सदस्य है ना, तो उसका एडमिशन होता है। एक वो होता है जो कि तीन साल बिता चुका, मतलब तीन साल पहले उन्होंने एडमिशन लिया है तो फिर से एडमिशन होगा। तो ये जो फ्रेश वाला था इसको बोलते हैं पूना जोखर। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं पूना जोखर। जबकि तीन साल के बाद जो फिर से एडमिशन ले रहा है, तीन साल जो बिता चुका है, अब उसको भी फिर से एडमिशन लेना है तो उसको बोलते हैं मांझ जोकर। मांझ जोकर मतलब ये जो है सेकेंड टाइम है, ये सेकेंड टाइम है। और इससे भी ज्यादा पुराना है उसका भी एडमिशन होगा, मतलब कितना हो गया, ये तीन साल पुराना है, छह साल पुराना भी रहेगा तो उसका भी एडमिशन फिर से होगा और उसको बोलते हैं कोहा जोंखर। ओके, तो ये सबसे पुराना मेंबर है। तो इस तरह से इसका एडमिशन होता है। जब प्रवेश होता है तो प्रवेश के बाद जो है दीक्षा समारोह का आयोजन किया जाता है और इसके जो अधिकारी होते हैं धुमकुड़िया के, उसका भी सिलेक्शन जो है हर तीन साल में किया जाता है। Okay, option C Dhumkudiya. Next है, उरांव जनजाति के युवा गृह में प्रवेश के लिए न्यूनतम उम्र कितना निर्धारित किया जाता है? तो एवरेज जो है आप 10 से 11 वर्ष याद रखेंगे, 10 से 11 वर्ष, ऑप्शन बी हो जाएगा इसका आंसर। धुमकुड़िया में कितने वर्ष के अंतराल पर प्रवेश दिया जाता है? हर तीन वर्ष में जो है एडमिशन होता है, हर तीन वर्ष में एडमिशन होता है। और तीन तरह के मेंबर होते हैं, एक बिल्कुल फ्रेश जिसको बोलते हैं पूना चोखर, और एक तीन वर्ष के बाद जो दूसरी बार एडमिशन ले रहा है, ओके, उसको बोलते हैं मांझ जोकर, और जो इससे भी पुराना है या थर्ड या फिर इससे भी ज्यादा है तो उसका जो एडमिशन होगा वो होगा कोहा जोंकर। क्या होगा? कोहा जोखर, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, धुमकुड़िया में प्रवेश करने वाले नए सदस्य को क्या कहा जाता है? तो पूना जोकर जो हो गया ये बिल्कुल नया हो गया है ना। मांझ जोकर जो है ये तीन साल पुराना है, और कोहा जोंकर जो है ये तीन प्लस तीन भी हो सकता है या फिर इससे भी ज्यादा पुराना हो सकता है, ठीक है। तो जो नया सदस्य हैं उसको बोलते हैं पूना जोखर। नेक्स्ट, धुमकुड़िया में युवकों के लिए स्थापित व्यवस्था को क्या बोलते हैं? दो होता है, एक होता है जोंक एड़प्पा, एक होता है पेल एड़प्पा। जोंक एड़प्पा को ही धांगर कुड़िया बोलते हैं, जबकि पेल एड़प्पा का नाम एक ही है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है युवकों के लिए, तो जोंक एड़प्पा हो गया, और इसके जो संचालक होते हैं वो धांगर, धांगर महतो कहलाते हैं, जबकि पेल एड़प्पा की जो संचालक है वो बड़की धांगरिन कहलाती हैं। ऑप्शन बी। कोतवार जो होता है ये धांगर महतो का असिस्टेंट होता है। धुमकुड़िया में युवतियों के लिए स्थापित व्यवस्था का देखभाल किसके द्वारा किया जाता है? तो धांगर कुड़िया जो है, धांगर कुड़िया, धांगर कुड़िया क्या हो गया, जो जोंक एड़प्पा है, है ना, जोंक एड़प्पा जो है इसी का दूसरा नाम है, इसी का दूसरा नाम है। धांगर, धांगर महतो होता है, है ना, धांगर महतो होता है, धांगर महतो होता है जो कि इसका संचालक है, ठीक है। इसका जो असिस्टेंट होता है ये होता है कोतवार, जबकि युवतियों के लिए जो व्यवस्था है उसको बोलते हैं पेल अड़प्पा, और इसका जो संचाल, इसकी जो संचालक है वो बड़की धांगरी, ठीक है। ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा। तो ये 20 क्वेश्चन कंप्लीट। कुछ देर के बाद जो है उरांव का दूसरा पार्ट अपलोड कर दिया जाएगा। कहाँ गया इसका शेड्यूल? ये शेड्यूल टेलीग्राम में सेंड किया गया है, आप इसको देखते रहिएगा, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग आप पढ़ के आइए और मेरे साथ साथ क्वेश्चन का आंसर कीजिए, बहुत ही ज़्यादा आपको बेनिफिट होगा। इसलिए इसका नाम एप्लीकेशन में होमवर्क सीरीज करके किया गया है, ठीक है। तो आज उरांव कंप्लीट हो जाएगा, फिर कल के अकॉर्डिंग ये शेड्यूल पे चलेगा, ठीक ना। और एक इन्फॉर्मेशन, कल जो है बुद्ध पूर्णिमा है, तो मैंने आपसे कहा था कि झारखंड सामान्य अध्ययन पूरा कंसेप्चुअल है ना, संपूर्ण झारखंड सामान्य अध्ययन, और ये जो है ये jpsc पीटी के लिए, jssc CGL के लिए मेनली इस पर फोकस करके ये पढ़ाया जाएगा, ठीक है। और यही कारण है कि अगस्त तक इसको कंप्लीट करवा दिया जाएगा, लेकिन ये सारे jssc के एग्जाम में काम आएगा, ठीक है। तो इसीलिए मैंने यहाँ मेंशन कर दिया कि सीएनटी एसपीटी भी रहेगा, क्योंकि jpsc पीटी के सिलेबस को ये कवर कर रहा है, ठीक है। और ये इसका फी है, वन ईयर वैलिडिटी है, 200 प्लस 200 से ज़्यादा लेक्चर रहेंगे इसमें। जो हैंड रिटन नोट्स होगा वो आपको दे दिया जाएगा, क्लास नोट्स, ठीक है। एप्लीकेशन में कल से रजिस्ट्रेशन इसका स्टार्ट हो जाएगा, क्लियर। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you for watching Jharkhand Pariksha, bye.